इस साल 2020 में विवाह के लिए उप्युक्त मानने जाने ले गुरू और शुक्र ग्रह के अस्थ होने से 22 अपरेल तक विवाह के मुरत नहीं थे इसे पहली करोना महमारी के चलते लागडाउन लग जाने के कारण प्रशासन दोरा सीमी संख्या में शामिल होने के आदेश के कारण युवावने शादी के तारीकों को आगे बढ़ा दिये हमारे परिजन उसमें शामिल होते हैं उसके बाद ही हमें अच्छा लगता है अब लागडाउन खूल जाने के बाद प्रशासन ने 50 सदिस्टों को शामिल हनों की छूड दी है इसे देखती है जिन युवावन ने शादी टाल दी थी अब वो आनन फान में फिर से मुरत नि लिए जा सकेंगे जुलाई में 20 तारीकों देवशनी एकदसी से चातुर मास का शुवारम हो जाएगा और इस तरीके से शुबकारियों पर रोक लग जाएगी 20 जुलाई के बाद जो है अक्टूबर तक कोई मुरत नहीं है 20 जुलाई को देवशनी एकदसी के बाद कोई मुरत नहीं रहेगा तो यदी 2021 की बात करें इस साल मुरत है जून में 4 जुन को 5 जून को 18 जून को 20 जून को 26 जून को और 30 जून को जुलाई के दि हम बात करते हैं तो 1 जुलाई 2 जुलाई 6 जुलाई एवं 7 जुलाई फिर सीधे जो है महुरत नमंबर में हैं 19 नमंबर 20 नमंबर 21 नमंबर 26 नमंबर और 30 नमंबर दिसंबर की अधि हम बात करते हैं 1 दिसंबर 2 दिसंबर 5 दिसंबर 7 दिसंबर 11 दिसंबर 12 दिसंबर और 13 दिसंबर इस तरीके से हमने आपको बताए कि 2020 में इतने ही महुरत बचे हुए है देवठिनी एक अदसी के बाद तुलसी विवा के बाद महुरत शुरू हो जाएंगे जैसे कि हमने आपको बताए नॉमबर और दिसम्बर में जो महुरत है तो टोटल मिला कर देखा जाए तो महुरत नॉमबर दिसम्बर को दि मिला देते हैं तो लगबग लगबग जो है जिन महुरतों को हमने बताया है उसमें आप विवा कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो फेस्बूक पेज़ पर लाइक करें और यूच्जूब पर सबस्क्राइब करें खबर भी स्तरोकार भी हर कदम हर डगर हर मोर्चे पर तयार भी पक्ष हो या विपक्ष बात वही जो है सच, सहीद और दमदार भी गाओं कस्बा शेहर नगर रुख न पाए कोई खबर असर भी असरदार भी खबर भी सरोकार भी ललूराम.com सच कहेंगे ललूराम